नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में JSSC PGT result के रिगार्डिंग। मेरे भाई इसके रिजल्ट के बारे में क्या लेटेस्ट Update है तो इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा मेरे भाई। और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि ज़्यादा स्कोर आने वालों का जो सिलेक्शन है, ठीक है, ये नहीं हुआ और कम स्कोर आने वालों का सिलेक्शन हो गया। इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स हमको देखने को मिल रहे हैं मेरे भाई। हम आपको बता दें कि 120, ठीक है, 120, 125, 127 इतने रा स्कोर वालों का जो सिलेक्शन है बहुत से कैंडिडेट्स का नहीं हुआ। हम सभी कैंडिडेट्स का बात नहीं कर रहे हैं, काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे हैं दोस्तों जिनका 120, 125, 127 बन रहा था फिजिक्स या फिर केमिस्ट्री में, लेकिन उनका जो सिलेक्शन है ये नहीं हुआ। अब वो पूछ रहे हैं कि सर ये किस तरीके से हुआ है कि हमसे कम नंबर वालों का जो सिलेक्शन है वो हो चुका है, किसी का 115 पे हो चुका है, किसी का 118 पे हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से भी बहुत से कैंडिडेट्स जो है बता रहे हैं। तो ऐसे में जो जिनका ज़्यादा मार्क्स बन रहा था वो बहुत ज़्यादा सस्पेंस में है कि सर ये किस तरीके के से जो रिजल्ट है इसको जारी किया गया, हमारा जो सिलेक्शन है ज़्यादा मार्क्स पर भी नहीं हो पाया है और हमसे जो कम मार्क्स वाले हैं उनका जो सिलेक्शन है हो चुका है। तो मेरे भाई देखिए इसके पीछे का रीज़न हमने पता लगाया है, तो इसके पीछे का क्या रीज़न हो सकता है तो वो चीज़ आपको बताते हैं, ठीक है। अब देखिए मुद्दा सिर्फ यही नहीं है, मुद्दा ये भी है दोस्तों कि आने वाला जो रिजल्ट है, जैसे आपका संस्कृत का हो गया रिजल्ट, ठीक है, इंग्लिश का रिजल्ट हो गया, हिंदी का हो गया, मैथ का हो गया, तो इसमें भी बहुत से कैंडिडेट्स ये सोच रहे हैं कि सर मान लीजिए फिजिक्स और केमिस्ट्री में ऐसा हो गया, जब हम लोगों का रिजल्ट आएगा तो हो सकता है हम लोगों में भी ऐसा कुछ देखना पड़ जाए। तो मेरे भाई देखिए हम सौ में सीधी एक बात बताना चाहेंगे आपको कि देखिए गड़बड़ी, अगर आपको लग रहा है कि सर इसमें कुछ गड़बड़ी हुई है, तो दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे कि ये जो आपका रा मार्क्स है ये डिपेंड करता है नॉर्मलाइजेशन के ऊपर, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन के ऊपर कि आपका जो नॉर्मलाइजेशन है ये किस तरीके से हुआ है, ठीक है, आपके कितने मार्क्स बढ़े हैं, कितने मार्क्स घटे हैं। अगर आपका पेपर हार्ड शिफ्ट में कंडक्ट कराया गया है, ठीक है, अगर आपका पेपर हार्ड शिफ्ट में कंडक्ट कराया गया है दोस्तों, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन आपके जो मार्क्स है दोस्तों ज़्यादा इंक्रीज करेंगे। और अगर आपका पेपर मॉडरेट शिफ्ट में कराया गया है तो आपका जो मार्क्स है थोड़ा सा कम बढ़ेगा। इजी शिफ्ट में कराया गया है तो इजी शिफ्ट में कोई संभावना तो है नहीं, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि एक दो मार्क्स आपके बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हो सकता है दोस्तों। तो रा स्कोर अगर आपको लग रहा है कि सर इतने रा मार्क्स वालों का हो चुका है और हमारा नहीं हुआ, तो ऐसा कुछ नहीं मेरे भाई। अगर आपका पेपर हार्ड शिफ्ट में कंडक्ट कराया गया है तभी आपका नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स बढ़ा होगा, ठीक है। और वैसे तो कोई चांस है नहीं, इजी शिफ्ट में होगा तो एक दो मार्क्स बढ़ रहा बढ़ा होगा और इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, ठीक है। तो इस वजह से जिन कैंडिडेट, जिन भाइयों का लग रहा था कि सर हमारा जो स्कोर है, रा स्कोर है ये अच्छा खासा बन रहा था लेकिन हमारा नहीं हुआ, तो उनका जो रीज़न है वो यही हो सकता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि उन भाइयों की जिनका जो रिजल्ट है अभी तक नहीं आया है और उनको लग रहा है कि सर कितने कट ऑफ वालों को लिया जाएगा, कितना कट ऑफ जा सकता है। मेरे भाई फिजिक्स और केमिस्ट्री का जितना हमने कट ऑफ बताया है, आप हमारा पिछला वीडियो देख लीजिए, उसके आसपास ही देखने को मिला है, ठीक है। फिजिक्स और केमिस्ट्री में जितने कट ऑफ बताए थे दोस्तों उसके आसपास ही देखने को मिला है। तो आइए और भी सब्जेक्ट का कट ऑफ आपको बताते हैं और देखते हैं किस तरीके से जो आपका कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। इसके बाद आपको बताते हैं कि इसके रिजल्ट के बारे में क्या अपडेट है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो कट ऑफ है कुछ निम्न प्रकार से देखने को मिल सकता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हिंदी का जो कट ऑफ है ये किस तरीके से गया है। साफ काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस किए मेरे भाई, जो कट ऑफ निकला है आप तक शेयर कर रहे हैं। You are category की अगर बात करें 120 125 अगर आपका बन रहा है तो हो जाएगा। बी सी वन की अगर बात करें 118 से 123, एस सी की बात करें 107 से 110, एस टी की बात करें 103 से 106, ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 118 से 122, ठीक है। ये प्रश्नों की संख्या है मेरे भाई, आपको पहले बता दें जितने भी कट ऑफ हम आपको बता रहे हैं ये प्रश्नों की संख्या है। इकोनॉमिक्स का कट ऑफ देख सकते हैं किस तरीके से रह सकता है, 120 से 122 you are में, 115 से 117 B C one, S C category की बात करें 100 से 105, छियानवे से अट्ठानवे एस टी में, ई डब्ल्यू एस की बात करें 117 से 118। जियोग्राफी का कट ऑफ देख सकते हैं, you are category में 120 से 125, 121 से 122 बी सी टू, एक सौ पाँच से 110 बी सी वन, पंचानवे से 110 एस सी और एस टी की अगर बात करें पचासी से नब्बे, ई डब्ल्यू एस की बात करें 110 से 112। कॉमर्स का देख सकते हैं मेरे भाई किस तरीके से रह सकता है, 122 से 125 you are में, बी सी टू की बात करें 115 से 118, बी सी वन की बात करें 112 से 115, सौ से 105 एस सी में, बानवे से पंचानवे एस टी में, 117 से 120 ई डब्ल्यू एस में। इंग्लिश का कट ऑफ देख सकते हैं 125 से 130 you are में, बी सी वन की बात करें 110 से 112, एस सी कैटेगरी में रह सकता है छियानवे से सौ, एस टी की बात करें पचासी से नब्बे, ई डब्ल्यू एस की बात करें 118 से 120। You are category की अगर बात करें दोस्तों तो इसमें जो रह सकता है आपका कट ऑफ 132 से 135 और बी सी टू की अगर बात करें 122 से 125, बी सी वन की अगर बात करें 125 से 128, एस सी कैटेगरी में रह सकता है पचासी से नब्बे, एस टी की बात करें बहत्तर से पचहत्तर, ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 126 से 130। बायो का कट ऑफ देख सकते हैं 115 से 120 तक रह सकता है you are में। बी सी टू की अगर बात करें 112 से 115, बी सी वन की बात करें 105 से 110, एस सी कैटेगरी में रह सकता है पंचानवे से 110, एस टी की बात करें पचासी से नब्बे, ई डब्ल्यू एस की बात करें 110 से 112।
मैथ का कट ऑफ देख सकते हैं छियानवे से सौ यू आर में और नब्बे से तिरानवे बी सी टू, अट्ठासी से नब्बे B C one, S C category में पचहत्तर से अठहत्तर, एस टी की बात करें सत्तर से बहत्तर, ई डब्ल्यू एस की बात करें अट्ठासी से नब्बे। हिंदी सब्जेक्ट का कट ऑफ देख सकते हैं। बहुत से छात्र डिमांड कर रहे थे कि सर हिंदी का जो कट ऑफ है इसे बताइए। तो you are category में देख सकते हैं मेरे भाई 120 से 125 प्रश्न अगर आपका सही बन रहा है तो हो जाएगा। बी सी टू में आपका कोई भी सीट नहीं था। बी सी वन का देख सकते हैं 115 से 120, एस सी में देख सकते हैं पंचानवे से 105, एस टी की बात करें तो 90 से पंचानवे, ई डब्ल्यू एस की बात करें 116 से 120। तो मेरे भाई कुछ निम्न प्रकार से आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। आइए बात कर लेते हैं इसके रिजल्ट के ऊपर कि सर और भी जो सब्जेक्ट का रिजल्ट है आखिर ये कब तक देखने को मिल सकता है, तो आइए इसके बारे में समझते हैं। मेरे भाई अगर हम बात करें J S S C P G T result के रिगार्डिंग अपडेट्स की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जे एस एस सी जो है वर्क कर रहा है, ठीक है। नोटिस पे नोटिस निकालते जा रहा है दोस्तों, रिजल्ट पे रिजल्ट निकालते जा रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और बहुत ही जल्द आपको बता दें कि आपका जो और भी सब्जेक्ट का रिजल्ट है पीजीटी का देखने को मिलेगा। ऐसे में पूरी की पूरी जो संभावना है वो जताई जा रही है मेरे भाई कि दो से तीन दिनों के अंदर आपका जो और भी सब्जेक्ट का रिजल्ट है देखने को मिल सकता है। दो रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे जैसे आपको पहले देखने को मिला था। अब कंफर्म ये नहीं है कि आपका हिंदी का आएगा कि मैथ का आएगा, संस्कृत का आएगा, ठीक है। तो कोई सा भी आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है मेरे भाई दो से तीन दिनों के अंदर। पूरी की पूरी संभावना है दो से तीन दिनों के अंदर आपका जो रिजल्ट है देखने को मिलेगा। इस तरीके का अपडेट है मेरे भाई। वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। जैसे ही रिजल्ट के बारे में कोई भी अपडेट आता है आपको इन्फॉर्म करेंगे, तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।